हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, जैसे कि सबको पता है हमने एक किताब, ये वाली किताब, एक किताब कंप्लीट कर ली है। हम दूसरी बुक का फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम है यात्री के नजरिए। जो यात्री यहाँ, यहाँ पे भी आए, इब्न बतूता है, अल-बिरूनी है, बर्नियर है, तो यहाँ की, अ, समाज के बारे में यहाँ पे जो भी कुछ उन्होंने देखा अपनी पुस्तक में उन्होंने वर्णन किया, तो उ-, उसी की श्रृंखला को हम बढ़ाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा क्वेश्चन है इलेवन। इलेवन में है, हर वस्तु जो अपवित्र हो जाती है अपनी पवित्रता की मूल स्थिति को पुनः प्राप्त करने का प्रयास करती है। तो ये स्टेटमेंट, अ, किस विद्वान ने, किस यात्री ने दिया दोस्तों, बताइए, अच्छे से पढ़िए और बताइए आंसर, और कमेंट भी कीजिए। जी हाँ दोस्तों, इसमें इब्न बतूता भी नहीं है, बर्नियर भी नहीं है और चौथा मार्को पोलो भी नहीं है। राइट आंसर इसमें अल-बिरूनी। अल-बिरूनी ने कहा था कि हर वस्तु जो अपवित्र हो जाती है अपनी पवित्रता की मूल स्थिति को पुनः प्राप्त करने का प्रयास करती है। अल-बिरूनी का जाति व्यवस्था का विवरण उसके अनुसार प्राचीन फारस में चार सामाजिक वर्गों को मान्यता दी है। तो कौन-कौन से वो चार वर्ग है जिनको उन्होंने, अ, मान्यता दी है? पहला है घुड़सवार और शासक वर्ग। पहले स्थान पर इन्होंने रखा है घुड़सवार को और शासक वर्ग को। दूसरे स्थान पर रखा है भिक्षु को, अनुष्ठानिक पुरोहित को और चिकित्सक को। तीसरे वर्ग में इन्होंने रखा है खगोल शास्त्री और अन्य वैज्ञानिकों को। चौथे में रखा है इन्होंने कृषक को तथा शिल्पकार को। वह जाति व्यवस्था में सन्निहित अपवित्रता की अवधारणा को प्रकृति के नियमों के विरुद्ध मानता है। अल-बिरूनी जाति व्यवस्था का विवरण, विवरण प्रस्तुत करता है। हमारे प्राचीन फारस में चार सामाजिक वर्गों को मानता है, जिसमें पहला है घुड़सवार और शासक, दूसरा है भिक्षु, अनुष्ठानिक पुरोहित और चिकित्सक, तीसरे वर्ग में खगोल शास्त्री और अन्य वैज्ञानिक, चौथे में रखता है वो कृषक को और शिल्पकार को। और इब्न बतूता उस अपवित्रता की अवधारणा को प्रकृति के विरुद्ध मानता है। स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें ट्वेल्व। तो आराम से क्वेश्चन पढ़ेंगे फिर इसका आंसर देंगे। अनेक विदेशी यात्रियों ने भारत की जिन दो चीजों को असामान्य बताया, तो वो कौन सी दो चीजें हैं दोस्तों? इसमें राइट आंसर बताइए।
कमेंट भी कीजिए राइट आंसर अपना। जी हाँ दोस्तों, इसमें दूध और अंडे भी नहीं है, पपीता और टमाटर भी नहीं है, खरबूज और ये पान भी नहीं है। इसमें राइट आंसर है नारियल और पान। और ये भी बताइए दोस्तों, ये किस यात्री ने असामान्य माना? बर्नियर ने माना या अल्बरूनी ने माना या फिर इब्न बतूता ने माना? तो कमेंट करके बताइए दोस्तों, इसमें राइट आंसर क्या है? या दोस्तों, इसमें राइट आंसर है इब्न बतूता। कौन है? इब्न बतूता। इब्न बतूता ने बताया। आपको सबको पता है ये कब आए थे? चौदहवीं शताब्दी में। एक बार मैं रिमाइंडर करवा देती हूँ आपको मेन मेन चीजें। पूछ ले कहाँ से आए थे, तो ये मोरक्को। कब आए थे? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में, एम बी टी। इनकी पुस्तक का क्या नाम था? यात्रा वृत्तांत का क्या नाम था? रिहला। और ये किस भाषा में दी? अरबी में। और इन्होंने दो चीजों को असामान्य बताया जो इनको अजूबी लगी सबसे। पहली थी नारियल, दूसरी है पान। नारियल की तुलना इन्होंने अपने सिर से की कि सिर में जो नारियल में जो बाल होते हैं उन बालों से की, जो इसमें जो छेद होते हैं उन आंखों से इन्होंने तुलना की, तो इनको बिल्कुल अजूबी लगी नारियल और पान। कब आए ये? चौदहवीं शताब्दी में। कहाँ से आए? मोरक्को से। किसके काल में आए? मोहम्मद बिन तुगलक के काल में। और इनके यात्रा वृत्तांत मतलब बुक का क्या नाम है? रिहला, जो कौन सी भाषा में है? अरबी में। और नारियल और पान इनको असामान्य लगे, अजूबे लगे। स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों इसका। ये अभी रिपीट हो गया ये क्वेश्चन हर वस्तु वाला, ये इसमें अल्बरूनी राइट आंसर है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टीन। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए फिर उसका आंसर दीजिए। तो इसमें है भारत की डाक व्यवस्था का वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में कौन ने किया? तो किस यात्री ने किया डाक व्यवस्था का वर्णन? बताइए दोस्तों, इसमें सब पढ़ के आए और फिर अपना आंसर दे।
तो इसमें बर्नियर भी नहीं है दोस्तों, अल-बिरूनी भी नहीं है और अब्दुल रज्जाक भी नहीं है। इसमें राइट आंसर है इब्न बतूता। इब्न बतूता, इनके बारे में हमने अभी अभी रिवाइज भी किया है, सब अपनी दिमाग में रिकॉल करें। चौदहवीं शताब्दी में आए थे, मोरक्को से आए थे, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में ये आए थे। इनकी बुक का नाम है रेहला और इनकी बुक का नाम है रेहला। हम्म हम्म। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टीन चल रहा था, भारत की डाक व्यवस्था का वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में कौन करता है? तो इब्न बतूता करता है या बर्नियर करता है या अल-बिरूनी करता है या अब्दुल रज्जाक करता है? तो इसमें बर्नियर भी नहीं है दोस्तों, अल-बिरूनी भी नहीं है, अब्दुल रज्जाक भी नहीं है। इसमें राइट आंसर है इब्न बतूता। इब्न बतूता के बारे में हमने पढ़ ही लिया, मैं रिवाइज ही करवा रही थी आपको इसमें अभी कि ये चौदहवीं शताब्दी में आए थे, मोरक्को से आए थे, मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आए थे। इनकी पुस्तक का नाम रेहला है और वो अरबी भाषा में थी और नारियल और पान को इनको दो अजूबी चीज लगी, असामान्य चीज लगी और डाक प्रणाली से भी ये काफी मतलब प्रभावित हुए। और ये डाक प्रणाली दो प्रकार की होती थी, एक अश्व डाक प्रणाली, एक पैदल। इसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। इब्न बतूता डाक प्रणाली की कार्य कुशलता से विशेष प्रभावित थे और व्यापार को प्रोत्साहन करने के लिए राज्य विशेष प्रयास करता था। लगभग सभी मार्गों पर सराय और विश्राम गृह बने हुए थे। इस व्यवस्था से व्यापारियों को सूचना भेजना, अन्य अल्प सूचना पर माल भेजना और सुविधाजनक हो, हो गया था। सिंध से दिल्ली की यात्रा में पचास दिन लगते थे, जबकि सुल्तान की सूचना इस डाक व्यवस्था से पांच दिन में ही मिल जाती थी। डाक व्यवस्था घोड़ों पर होती थी और पैदल यात्रा द्वारा होती थी। तो घोड़े पे और पैदल यात्रा के बारे में पढ़ेंगे। इब्न बतूता ने डाक व्यवस्था का वर्णन निम्नानुसार किया है। पहला है अश्व डाक व्यवस्था और इसको अपन क्या कहते हैं? उलूक। अश्व डाक व्यवस्था को उलूक कहते हैं। प्रत्येक चार मील पर स्थापित थी ये, प्रत्येक चार मील पर राजकीय घोड़ों द्वारा ये संचालित थी। दूसरी है पैदल डाक व्यवस्था। इसमें प्रति मील तीन अवस्थान होते थे जिन्हें दावा कहते थे। तो इब्न बतूता ने डाक व्यवस्था का वर्णन किया, जिसमें दो प्रकार की डाक व्यवस्था का वर्णन किया। पहली थी अश्व डाक व्यवस्था, दूसरी थी पैदल डाक व्यवस्था। अश्व डाक व्यवस्था को उन्होंने उलूक नाम दिया। यह प्रत्येक चार मील पर स्थापित होती थी और राजकीय घोड़ों द्वारा स्वचालित थी। और पैदल डाक व्यवस्था प्रति मील तीन अवस्थान तीन मील पर होती थी, जिसे दावा कहा जाता था। क्या कहा जाता था? दावा। ये तो मैंने बता ही दिया कि कार्यकुशलता से काफी मतलब विशेष प्रभावित हुए और यहाँ मतलब मार्गों पर सराय विश्राम गृह भी बने हुए थे। ये सूचना भेजने, सूचना लेने में काफी काम में आती थी। सिंध से दिल्ली में यात्रा में पचास दिन लगते थे, पर डाक व्यवस्था से हमें पांच दिन में ही प्राप्त हो जाती थी। और डाक व्यवस्था के बारे में बता ही दिया, पैदल होती थी और अश्व डाक व्यवस्था से होती थी। स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें हमारा फिफ्टीन, अब्दुल रज्जाक समरकंदी नामक यात्री ने किसके यात्रा वृत्तांतों को पढ़ा और उससे प्रेरणा प्राप्त की? तो कौन सा यात्री था दोस्तों इसमें जिससे अब्दुल रज्जाक समरकंदी नामक यात्री ने किसके यात्रा वृत्तांतों को पढ़ा और उससे प्रेरणा ली? बताए दोस्तों इसमें राइट आंसर। जी हाँ दोस्तों, इसमें राइट आंसर है हमारा बर्नियर भी नहीं है, अल्बरूनी भी नहीं है, ये भी नहीं है। इसमें राइट आंसर है इब्न बतूता। इब्न बतूता की यात्रा से ये बहुत प्रभावित हुए और उनसे प्रेरणा मिली। अब्दुल रज्जाक समरकंदी के बारे में हमने पढ़ाई है, ये पंद्रहवीं शताब्दी में आए थे, पंद्रहवीं शताब्दी में आए थे और विजयनगर साम्राज्य की विजयनगर विजयनगर साम्राज्य की जानकारी प्राप्त होती है। स्क्रीनशॉट लेंगे इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें सोलह, अपनी आंखों के सामने सती प्रथा का दुख देखकर कौन विदेशी यात्री मूर्छित हो गए? तो इसमें इब्न बतूता थे या बर्नियर थे या अल्बरूनी थे या अब्दुल रज्जाक थे? बताइए दोस्तों, इसमें कमेंट करके बताइए दोस्तों, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़े और फिर राइट आंसर बताइए। तो इसमें राइट आंसर है दोस्तों, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और इब्न बतूता इसका राइट आंसर है। एक बार ये चारों ही नाम यहाँ पे आ गए तो मैं इनके बारे में विस्तृत रूप से थोड़ा रिवाइज करवा देती हूँ। सबसे पहले तो इब्न बतूता के बारे में ही करवा देती हूँ। इब्न बतूता ये मोरक्को में एक तेंजियर जगह है, वहां से ये आए थे। तेंजियर एक जगह है। और कब आए थे दोस्तों ये? चौदहवीं शताब्दी में, मतलब तेरह सौ तैंतीस में सिंध में आए थे ये, और स्थल मार्ग से आए थे। किस मार्ग से आए थे? स्थल मार्ग से। उस टाइम पे हमारे दिल्ली पे मोहम्मद बिन तुगलक शासक कर रहे थे। मोहम्मद एम बी टी शॉर्ट में बोलती हूँ मैं इसको। मोहम्मद बिन तुगलक के काल में मुल्तान और उच्च के रास्ते से आए थे। मुल्तान व उच्च के रास्ते से दिल्ली पहुंचे थे। और मोहम्मद बिन तुगलक ने एक बुक लिखी रेहला, जो कि किसमें थी? अरबी में। और इन्होंने डाक व्यवस्था का भी वर्णन किया। डाक व्यवस्था दो प्रकार से होती थी, एक तो अश्व डाक व्यवस्था, दूसरी थी पैदल डाक व्यवस्था। अश्व डाक व्यवस्था को उलुक कहते हैं और पैदल डाक व्यवस्था को दावा कहते हैं। और, और इनको दो असामान्य चीजें लगी, एक तो नारियल और पान। इनके बारे में इन्होंने विस्तृत रूप से वर्णन किया। और ये जब यात्रा कर रहे थे, ये बोलते हैं कि यात्रा कठिन और जोखिम भरी होती थी। कई बार तो इन, इनकी यात्रा पे आक्रमण भी हुए हैं, कई बार ये घायल भी हुए हैं। फिर भी इन्होंने मतलब इनका मतलब शौक था कि दूर दूर से यात्राएं करके ये ज्ञान अर्जित करते थे। और काफी सारे इन्होंने मेहनत करी और किताब लिखी इन्होंने रेला। जब ये वापस अपने देश पहुंचे, तकरीबन ये तीस वर्षों, तीस वर्ष तक बाहर मतलब बाहर ही रहे और काफी देशों की इन्होंने यात्रा भी की, जैसे सीरिया है, फारस है और अफ्रीका है, और जैसे भारत तो है ही इसमें, और मक्का की इन्होंने काफी सारी यात्राएं की और काफी वर्णन भी किए इन्होंने। दूसरा है इसमें अल-बिरूनी। अल-बिरूनी पता ही है ग्यारहवीं शताब्दी में आया था, उज्बेकिस्तान से आया था। और ये मोहम्मद गजनवी ने जब एक हजार सत्रह में वहां पे ख्वारिज्म पर आक्रमण किया तो वहां से काफी सारे लोगों को लेके आए, उनमें अल-बिरूनी भी यहाँ पे आए थे। और अल-बिरूनी ने किताब उल हिंद एक बुक लिखी, बहुत फेमस बुक है, अरबी भाषा में लिखी। और इन्होंने जो भी यहाँ पे देखा, यहाँ की सामाजिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था थी, धार्मिक व्यवस्था, उनकी तुलना यूरोप से की इन्होंने अल-बिरूनी ने। दूसरा है बर्नियर। बर्नियर बर्नियर फ्रांस का था। कहाँ का था? फ्रांस। ये एक इतिहासकार भी थे, ये चिकित्सक भी थे, एक दार्शनिक भी थे और राजनीतिज्ञ भी थे। इन्होंने सती प्रथा का भी हमें यहाँ पे वर्णन मिलता है। इन्होंने भूमि के बारे में भी बताया है कि मतलब भारत में निजी भू निजी भूमि स्वामित्व का अभाव था, राजा के पास ही पूरी जमीन होती थी, तो मतलब उपजाऊपन वगैरह ये बहुत कम था यहाँ पे, निरंकुशवाद ज्यादा था। मतलब यहाँ की मतलब थोड़ा घटिया टाइप में बताता है अपने देश से विदेश को ये मतलब कंपैरिजन करता है तो अपने देश को अच्छा बताता है और यहाँ पे अच्छा नहीं बताता था। अब्दुल रज्जाक का मैंने बताया था अभी कि ये पंद्रहवीं शताब्दी में आए थे। कब आए थे? पंद्रहवीं शताब्दी में। और इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की। इब्न बतूता कहता है कि अपनी भावनाओं को दबाने में और उनके कोलाहलपूर्ण तथा व्यर्थ के क्रोध को बाहर आने से रोकने में वो क्या था? असमर्थ था। जब वो अपनी आंखों से एक सती होते हुए मतलब देख रहा था तो उनके भाव मतलब वो एकदम वो हो गए, भावना विभोर हो गए वो उसमें। तो उन्होंने कहा कि अपनी भावनाओं को दबाने में और उनके कोलाहलपूर्ण मतलब बहुत आवाज हो रही थी, व्यर्थ के क्रोध से बाहर आने से रोकने में वो असमर्थ हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें सेवनटीन, लाहौर से एक बारह वर्षीय बालिका को जबरदस्ती सती बनाए जाने की मार्मिक घटना का आंखों देखा हाल किस विदेशी यात्री ने बताया? तो इब्न बतूता ने बताया या बर्नियर ने बताया, अल्बरूनी ने बताया या मार्को पोलो ने बताया? बताइए दोस्तों इसमें राइट आंसर। तो इसमें राइट आंसर है दोस्तों, बताओ अब एक बार अच्छे से पढ़ के फिर बताओ। जी हाँ दोस्तों, इसमें राइट आंसर है बर्नी। बर्नी ने लाहौर में, बर्नी ने लाहौर में एक बारह वर्षीय बालिका थी, इसका आंखों देखा हाल इस यात्री ने इनको बताया कि उसको जबरदस्ती ही ए, मतलब इनके पति की मृत्यु हो गई थी और इनकी वर्ष बारह वर्ष की थी, मात्र बारह वर्ष की थी और उसको चिता पे ले, ले जाया जा रहा था। साइड में ढोल नगाड़े बज रहे थे, वो चिल्ला रही थी पर उसकी कोई सुन नहीं रहे थे। इतनी मार्मिक घटना थी उस टाइम पे। इस विदेशी यात्री ने वहां पे मतलब देखा और अपना आंखों देखा हाल का वर्णन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें एटीन, किस नगर का अथवा उसके किले का वर्णन प्राय अधिकांश यात्रियों द्वारा किया गया था? तो ऐसा कौन सा नगर था या किला था जिसका अधिकांश यात्रियों ने वर्णन किया? पहला इसमें ग्वालियर, दूसरा इसमें उज्जैन, तीसरा इसमें लाहौर, चौथा इसमें पटना। बताइए दोस्तों राइट आंसर इसमें। बार बार बोल रही हूँ सब पढ़े और एग्जाम नजदीक हैं, अच्छे से अपनी पढ़ाई करें और एमसीक्यू रोज आप तीस मिनट भी देख लेते हैं तो आपके लिए बहुत फायदेमंद क्लास होने वाली है ये। ज्यादा टाइम भी नहीं देना, आप स्पीड करके भी देख सकते हो और अच्छे से पढ़े। तो इसमें राइट आंसर है ग्वालियर। ग्वालियर के किले का वर्णन अधिकांश यात्रियों ने किया। और ये तो बताइए लाहौर पाकिस्तान में है, उज्जैन एमपी में है, पटना बिहार की राजधानी है।
इस प्रकार हमारी ये क्लास समाप्त होती है और हमारी नेक्स्ट एक क्लास और बाकी है, यात्रियों की नज़र के हमारा एक टॉपिक है, ये कंप्लीट होने वाला है। नेक्स्ट पंद्रह बीस मिनट की क्लास और होगी, ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा। आप सभी पहले टॉपिक को पढ़ें, इन यात्रियों के बारे में पढ़ें और फिर एमसीक्यू के माध्यम से ये क्लास ले। लास्ट में आप क्लास ले सकते हो। रोज आप तीस मिनट रात को सोते टाइम पे या कभी भी आपको टाइम मिले मेरी क्लास जरूर लें और उसका मूल्यांकन करें। थैंक यू सो मच दोस्तों।